आज हम बनाएँगे मूली के पत्तों का साग। अगर आपके बच्चे भी मूली नहीं खाते हैं तो अगर आप मेरे तरीके से बनाओगे तो आपके बच्चे की मूली ये फेवरेट हो जाएगी। मूली के पत्तों का साग बनाने के लिए मूली और पत्ते को हम अच्छे से धो लेंगे। धोने के बाद मूली के पत्ते अलग कर लेंगे और मूली को अलग कर लेंगे। मूली के पत्ते को हम बारीक काट लेंगे। आप चाहें चाकू से काट लें या हंसिया से काट लें। हमारे यहाँ इसे हंसिया कहते हैं गाँव में, तो हम लोग भी हंसिया कहते हैं। मैं हंसिया से काट रही हूँ क्योंकि हमारे यहाँ हंसिया से ज़्यादा काटते हैं। जो भाजी होती है उससे अच्छे से बारीक काटते बन जाती है। अगर आपको कम बनाना हो तो चाकू से भी काट लीजिए, पर इसे जितना ज़्यादा आप बारीक काटोगे उतना ज़्यादा देखने में और जब सब्जी बनाओगे उसके बाद भी अच्छा लगेगा। सारी मूली के पत्तों को मैं काट करके रख लूँगी। मैंने तीन मूली ली थी और तीन मूली के पत्ते लिए हैं। एक हम इसमें मूली डालेंगे, मूली ज़्यादा नहीं डालेंगे, पत्ते ज़्यादा डालेंगे। जब मूली के पत्ता हमारे सारे कट जाएँगे उसके बाद इसे एक प्लेट में रख लेंगे। अब हम काटेंगे मूली। हमने एक मूली ली है। मूली को भी मैं बारीक काट करके रख लूँगी। एक मूली और तीन मूली के पत्ते लिए हैं, सभी को मैंने काट करके अच्छे से रख लिया है। मूली को मैंने छीला नहीं था क्योंकि मूली मीठी थी। अब एक पैन रखेंगे, उसमें डालेंगे दो गिलास पानी और पत्ते और मूली डाल देंगे। इसे हम उबाल देंगे। आठ दस मिनट तक गैस को स्लो करके उबाल लेंगे। उबालने से क्या होगा, जो मूली खाने के बाद महक आती है, मुंह से डकार आती है, तो वो बिल्कुल नहीं आती है और सभी लोग प्रेम से मूली खा सकते हैं। मूली खाने के बाद कोई दिक्कत नहीं होती है, इसलिए इसका थोड़ा सा पानी निकाल देंगे तो पक भी अच्छे से जाएगी। आठ दस मिनट उबालने के बाद हम इसे एक छन्नी में डाल लेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब मूली के पत्ते हमारे ठंडे हो जाएंगे उसके बाद हम इसे निचोड़ेंगे। अब एक हम कटोरा लेंगे बड़ा और उसमें डालेंगे दो कप गेहूं का आटा, एक कप बेसन डालेंगे। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच अजवाइन, एक चम्मच सौंफ डालेंगे, एक चम्मच जीरा डालेंगे, नमक डाल लेंगे स्वाद अनुसार, हल्दी, धनिया, लाल मिर्च, बस इतने ही मसाले डालेंगे। एक चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे। जैसे मिस्सी रोटी बनाते हैं वैसे ही बना रहे हैं बेसन और आटा की रोटी। अब इसमें हरा धनिया डाल देंगे, इसे मिक्स करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके आटा लगा करके इसका रख लेंगे। इसका सॉफ्ट आटा लगाएंगे।
जो हम मूली के पत्तों का साग बना रहे हैं, उसके साथ में ये रोटियाँ बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती हैं और बहुत क्रिस्पी बनती हैं। वैसे तो ठंडी में कुछ ना कुछ की रोटी खाते रहना चाहिए। ऐसा लगता है कभी कभी चटपटा सा कुछ खा लें। अब एक चम्मच इसमें तेल डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके आटा को रख देंगे थोड़ी देर के लिए। जब तक हम मूली के पत्तों का साग बनाएँगे, जब तक हमारा आटा रखा रहेगा। मूली के पत्ते हैं तो थोड़े से ठंडे हो गए हैं तो इसका हम पानी निचोड़ देंगे। पानी निचोड़ करके एक प्लेट में रख लेंगे। अब रखेंगे एक कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे दो चम्मच सरसों का तेल। जब तेल गरम हो जाएगा तो एक चम्मच डालेंगे हम मेथी। और हमने दो चम्मच काट लिया था बारीक लहसुन। दो चम्मच हरी मिर्ची काट करके डाल देंगे। एक चम्मच अदरक ग्रेट करके। एक हमने प्याज लिया, उसे भी बारीक काट लिया। सारे मसाले को दो तीन मिनट तक फ्राई करेंगे। जब मसाले हमारे भुन जाएँगे, उसके बाद इसमें डालेंगे बैगन। बैगन को दो तीन मिनट भूनने के बाद इसमें डालेंगे एक टमाटर। टमाटर के बाद हम डालेंगे नमक, हल्दी, धनिया, लाल मिर्च डाल देंगे। आधी चम्मच डालेंगे गरम मसाला, इसे मिक्स करेंगे और टमाटर और बैगन को चार पाँच मिनट तक पका लेंगे ढक करके, जब तक हमारा बैगन अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। जब बैगन पक जाएगा, उसके बाद मूली के पत्ते डाल देंगे जो हमने निचोड़ करके रखे हैं। इसे मिक्स करेंगे। अब गैस को स्लो करके हम पकाएँगे। इसे बीच बीच में चलाते रहेंगे और इसे आठ से दस मिनट तक हम पका लेंगे मसाला के साथ में, जिससे जो मूली के पत्ते हैं एक साथ अच्छे से मसाला के साथ में मिक्स हो जाएँ। इसे ढक करके गैस को बिल्कुल स्लो करके पकाएँगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। मूली के पत्तों का हमारा साग बन गया है। अब बना लेंगे रोटियाँ। रोटी बनाने के लिए हमने एक बड़ी लोई ली है, उसमें लगा लेंगे पानी और उसे थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे। या फिर आप हाथ से बना लें पानी लगा करके, या फिर सूखा आटा लगा करके बेलन से बेल लें। पर जब हाथ से बनाते हैं, ठंडी में ऐसे खाते हैं तो बहुत ज़्यादा रोटी अच्छी लगती है और बहुत ज़्यादा क्रिस्पी लगती है। घी लगा करके जब ऐसी रोटियाँ खाओगे आप तो दो की जगह चार रोटी आप खा लोगे, इतनी ज़्यादा ये रोटियाँ टेस्टी लगती हैं। रोटी को दोनों साइड पलट करके सेंकने के बाद इसे गोल्डन क्रिस्पी होने तक सेंक लेंगे। सारी रोटियाँ मैं ऐसी ही बना करके रख लूँगी। उसके बाद इसमें लगा लेंगे घी। घी या बटर आप लगा लीजिए, पर हम घी लगा रहे हैं।
घी लगा करके सारी रोटियाँ मैं रख लूँगी। गर्मा गर्म में हम घी लगा लेंगे और इसी रोटियों को आप गर्मा गर्म ही परोसिए, क्योंकि इसमें बेसन डला है तो इसकी रोटी गर्मा गर्म ही बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। ये हमारा बन गया है मूली के पत्तों का साग। अगर आप बच्चों को परोसेंगे तो बिल्कुल समझ नहीं पाएँगे कि ये किस चीज़ का साग है, काहे की सब्ज़ी है। अब मूली भी नहीं फेंकोगे ना आप पत्ता फेंकोगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।